जैसे ही मैंने ये वाला वीडियो कल डाला था, कमेंट सेक्शन में समझो बाढ़ सी आ गई। एक कमेंट मुझे कमेंट बहुत थे, लेकिन ये कमेंट पे मैं रुक गया और सोचा वीडियो बनानी पड़ेगी। बोले भाई साहब हम मुस्लिम का बॉयकॉट कर रहे हैं, उनके एजेंडे का बॉयकॉट कर रहे हैं, सुशांत सिंह राजपूत का नहीं कर रहे हैं। एक्चुअल में जो कीवर्ड इसमें इस्तेमाल किए गए कमेंट के अंदर, ये हर एक दूसरी वीडियोस में है और बहुत ही कॉमन कीवर्ड है। ये सिर्फ मेरे वीडियोस में नहीं, और भी जितने कंटेंट क्रिएटर हैं या फिर इंस्टाग्राम या फिर ट्विटर पे जो ट्वीट कर रहे हैं, पोस्ट कर रहे हैं ना, उनके पास उनके कॉमेंट में ये भरा पड़ा है। आप ही के चक्कर में मुझे वीडियो बनाना पड़ रहा है और मेरे बात के अगर मर्म को अगर आप समझ पाए ना, तो चार तालियां मैं पक्का चाहूंगा कमेंट सेक्शन के अंदर। देखिए बात साहब, मैं आपको एक बात बताता हूँ ना, सिर्फ वो मुस्लिम है, मैं उसका इसलिए जा करके विरोध कर रहा हूँ क्योंकि मेरे पे तो बात आएगी नहीं, उसके साथ गलत होगा तो मैं कुछ नहीं बोलूँगा। तो दोस्त ना, आपको ना इतिहास की तरफ अगर मैं ले जाऊंगा ना, हिटलर की तरफ ले जाना चाहता हूँ, है ना, बहुत सारी चीज़ों को आप पढ़ेंगे तो आज की स्थिति से रिलेट कर पाएंगे ही। लेकिन आप ये कहेंगे कि यार यू आर कंपेयरिंग आज की सरकार विद हिटलर, मैं वो नहीं कह रहा। आप चीज़ों को होता देखेंगे तो समझ पाएंगे। देखो मैं एग्जांपल मैं आपको दूँ, एक बहुत बेहतर एग्जांपल। देखो हिटलर, हिटलर की एक पुलिस थी जिसका नाम था सीक्रेट पुलिस। वो पता क्या काम करती थी, जैसे कि वो कहीं टपरी पर चले जाते, वहाँ चाय पीते थे और कदाचित वहाँ पर हिटलर के खिलाफ कोई व्यक्ति कुछ बोलता था ना, ऐसे उसने कुछ कहा हिटलर के बारे में, मुझे ये बात हिटलर की पसंद नहीं आई, वो शाम तक गायब हो जाता था। ये प्रक्रिया बहुत लंबी चली थी, लोगों के अंदर खौफ होना शुरू हो गया था। वहाँ इतना मामला गंभीर हो गया था कि हिटलर का नाम सुनते ही लोग बिल्कुल साइलेंट मोड पे चले जाते थे। बोले पता नहीं कौन सा व्यक्ति सीक्रेट पुलिस वाला व्यक्ति हो और हमें उठा करके ले जाए। अगर आपने नाइन्थ क्लास की एनसीईआरटी पढ़ी होगी ना, वहां पर ना बहुत खूबसूरत पोयम है, ध्यान से सुनिएगा और मर्म को पहचानने की कोशिश कीजिएगा। जब सीक्रेट पुलिस वाले कम्युनिस्ट को ढूंढने आए, मैं कम्युनिस्ट नहीं था तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ा। सीक्रेट पुलिस वाले जब सोशल डेमोक्रेट को ढूंढने आए, मैं सोशल डेमोक्रेट में नहीं था तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ा। जब सीक्रेट पुलिस वाले ट्रेड यूनियन के लोगों को ढूंढने आए, मैं ट्रेड यूनियन में नहीं था तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ा। जब सीक्रेट पुलिस वाले यहूदियों को ढूंढने आए और मैं यहूदी था ही नहीं तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ा। जब अंतिम में सीक्रेट पुलिस वाले आए तो वहां कोई नहीं था जो मेरे साथ खड़ा होता। इसका मर्म आप समझ रहे हो? जब तक आप एक साथ यूनाइट होकर के नहीं चलोगे तब तक आपका इस्तेमाल गलत तरीके से लगभग किया जाएगा। aamir khan को आज गालियां आप दे रहे हो, ठीक है, मुझे ना aamir khan से कोई पैसा मिला है ना उनकी पीआर टीम ने मुझे कोई मेल किया है, लेकिन aamir khan की एक बार सोच को मैं आपको बताना चाहता हूं। फिल्म में भले ही उनकी हिट हो फ्लॉप हो, उससे कोई भी मतलब नहीं होना चाहिए, लेकिन aamir khan की सब्जेक्ट, उसके सब्जेक्ट को लेकर बात करना जरूरी भी तो है। सोशल मीडिया पे चार पन्ने आपने पढ़े और आपने कहा कि खान वैसी है, माहौल वैसी बना हुआ, चलो बॉयकॉट करना शुरू कर देते हैं। यहां पर आप ना जाने अनजाने में ना वन पार्टी रूल की सिस्टम की तरफ आप बढ़ते जा रहे हैं, आपको समझ में नहीं आएगा।
आपको एक कारनामा और दिखाता हूँ। ये बैकग्राउंड में चल रहा है म्यूजिक मैं रहूँ ना तेरे बिना, ये गाना चल रहा है वो अक्षय कुमार की रक्षाबंधन फिल्म का है और लाल सिंह चड्ढा का नहीं है। ये जो साहब अशोक चौहान के हैं, जो कि सुदर्शन न्यूज़ के एंकर हैं, मालिक हैं, क्या है मुझे पता नहीं, वो कह रहे हैं हैशटैग boycott Laal Singh Chaddha सफल हो चुका है और कोई व्यक्ति टिकट नहीं खरीद रहा है। अब अगर आप ऐसा करेंगे सर, आप फिल्म को हिट करा देंगे। भाई साहब टिकट लेके व्यक्ति काउंटर पे पहले बात तो होता नहीं, वो टहलता नहीं, वो अंदर चला जाता है। थोड़ी अजीब सी बात है, लेकिन आप इस तरह की चीज़ों मत पढ़ो। लेकिन फिलहाल अपडेट यह है कि aamir khan की फिल्म laal singh chaddha और अक्षय कुमार की फिल्म जो है रक्षाबंधन ने बॉक्स ऑफिस पे कमज़ोर शुरुआत की है। अब इससे क्या हुआ है ना, यहाँ पे शोज जो लगे हुए हैं वहाँ पर ना फिल्म की रक्षाबंधन की छुट्टी का लाभ नहीं मिल पा रहा है और दोनों ही फिल्मों को रक्षाबंधन की छुट्टी का लाभ नहीं मिल पा रहा है, ना प्रॉफिट हो पा रहा है ना कुछ हो पा रहा है, कमाई भी नहीं हो रही। यही कारण है कि अब सिनेमा मालिकों ने नुकसान को कम करने के लिए ना एक बेहद खूबसूरत स्ट्रैटेजी को बदला, आ, आ, अपनाया है, एक बदलाव किया है। ये बात ना मीडिया रिपोर्ट्स में पता चलती है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पहले ही दिन बॉक्स ऑफिस पर खराब प्रदर्शन के कारण सिनेमा मालिकों ने laal singh chaddha और रक्षाबंधन के दोनों फिल्मों के जो शोज हैं ना उनको स्वेच्छा से ही कम करने का फैसला ले लिया है। रिपोर्ट्स में यह भी दावा किया गया है कि अक्षय कुमार और aamir khan की फिल्म को देश भर में लगभग दस हज़ार स्क्रीन्स पर रिलीज, रिलीज किया गया था, लेकिन कुछ जगहों पर पहले दिन फिल्म देखने के अधिकतम दस से बारह लोग आए थे। ये बहुत बड़ा नुकसान है, इसीलिए हमें इस नुकसान को कम करना पड़ेगा, जिसकी वजह से सिनेमा मालिकों ने बोला कि देखिए ओवरहेड्स को बचाने और सीमित शो में ऑक्यूपेंसी बढ़ाने के लिए दूसरे दिन दोनों फिल्मों के शोज़ को कम करने का फैसला ले लिया गया है। अभी शोज़ कितने कम होंगे, मीडिया रिपोर्ट्स बताती है aamir khan की फिल्म laal singh chaddha के लगभग तेरह सौ शोज़ और अक्षय कुमार की फिल्म रक्षाबंधन के देश भर में एक हज़ार शोज़ कम करने का ऐलान कर दिया गया है, यानी कम कर दिए गए। अगर हम शुक्रवार की यानी कि आज की बात करें तो ऑक्यूपेंसी की बात करेंगे तो दूसरे दिन laal singh chaddha के सुबह के शोज की ऑक्यूपेंसी सिर्फ आठ पॉइंट दो सात फीसद रही थी और अक्षय कुमार की फिल्म रक्षाबंधन के ऑक्यूपेंसी laal singh chaddha से भी कम तकरीबन सात पॉइंट छह तीन फीसद रही थी। laal singh chaddha फ्लॉप हो या फिर हिट हो, लेकिन इस बात से आपको सहमत करना पड़ेगा कि इसका सामाजिक प्रभाव तो होता ही होता है। aamir khan की इस, देखो aamir khan ना एक चॉकलेटी हीरो के रूप में अपना करियर की शुरुआत करते हैं। aamir khan एक पर्सनैलिटी के रूप में उभरते हैं। उन्होंने ये बिल्कुल साबित कर दिया है कि, कि सामाजिक संवेदनशीलता वाली फिल्में बनाई जा सकती हैं और दर्शकों को सिनेमा हॉल की ओर खींचा जा सकता है, भले ही उनके निजी जीवन में विवाद उससे घिरा हो, उनकी पर्सनल लाइफ है, हम उसमें कमेंट करने वाले नहीं हैं, लेकिन आमिर ने खुद को सराहनीय गरिमा के साथ आगे बढ़ाया है और अपनी फिल्म में महिलाओं को एक वस्तु की तरह पेश करने से परहेज किया है। मुझे याद है सत्यमेव जयते के शो पे आ, दीपिका पादुकोण एंड टीम आई थी तो बोला थी मैं अब से एक तो चीज़ है बड़ी बस बस वाले ऐसे सॉन्ग्स नहीं करूंगा।
उन्होंने aamir khan ने फिल्म के जरिए महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा दिया है। ऐसे समय में जब फिल्मी सितारे डांस प्रतियोगिता और क्विज शोज के जज बन गए हैं, aamir khan ने सत्यमेव जयते की एंकरिंग की थी, जिसमें महिलाओं को दहेज, घर, घरेलू शोषण के साथ अपने संघर्ष के बारे में बोलने के लिए मंच दिया था। आ, मुझे याद है कि पीके पीके के बाद उनकी फिल्म भी आई थी, बड़ी हिट हुई थी, दंगल। दंगल फिल्म ने दो लड़कियों के संघर्ष को चरितार्थ किया था। अपने पहलवान पिता की उम्मीदों और गुस्से को झेल रहे हैं। सीक्रेट सुपरस्टार आपको याद है? असुरक्षा में फंसी एक मध्यम वर्गीय परिवार की लड़की के रचनात्मक सपनों के बारे में बहुत अच्छे से पर्दे पर उतारा। पीके में aamir khan ने जनता के भोलेपन का शोषण करने वाले धोखेबाजों का पर्दाफाश किया था। थ्री इडियट्स, एजुकेशन कैसा है हमारा, और उस एजुकेशन की वजह से छात्रों के ऊपर जो बोझ आ रहा है उस बोझ को उजागर किया था। ये बोझ छात्रों की उनकी कल्पना और इनोवेशन की खोज करने से रोकता है, वो समझाने की कोशिश की थी। उनकी फिल्में चीन जैसे दुश्मन देशों में भी अच्छे खासे अरबों खरबों रुपए कमा लेती हैं, लेकिन भारत में आप कह सकते हैं फ्लॉप हो जाती हैं। दांत पीसते हुए हम उन्हें कोसते हैं, लेकिन सब्जेक्ट जिस तरह का वो चुनते हैं वो वाकई सोचने पे मुझे और आपको मजबूर करता है। आपको पता है बॉलीवुड का टाइम थोड़ा सा ख़राब चल रहा है, मैंने कल भी बताया, मैं आपको आज भी बताता हूँ साहब। आपको पता है कि पहले ना साउथ की फिल्म में एक्टिंग करते थे लोग ताकि बॉलीवुड में उनको एंट्री मिले और चमक जाए। अब मुझे क्या लगता है कि अब लोग ना बॉलीवुड से साउथ में जाएंगे ताकि साउथ में काम करें और बॉलीवुड में खुद को रीलॉन्च करें। अगर बात समझ में आई तो इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम। Stay updated, stay educated, सत्यमेव जयते। नमस्कार।